नमस्कार दोस्तों इंडिया बोलेगा में आपका स्वागत है बॉलिवुड जगत के लिए दुख भरी ख़वर है हिंदी सिनेमा की मसूर अदाकारा फर्रूग जफर का नवासी वर्ष की उम्र में सुक्रुवार की रात लखनव के सहरा स्पताल में निधन हो गया दस दिन पूर उन्हें ब्रेन श्ट्रोक हो गया था उत्तरपदेश के जोनपूर जिला के कलापूर निवासी यह मसूर अदाकारा चकेसर गाओं की तीन बार निर्विरोध ग्राम प्रधान भी रही निधन से जन्पदवासी समेथ पूरा बॉलिवुट सोका कुल है उन्होंने उम्राव जान से फिल्मी कैरियर की सुरुवात की फरुख ने आखरी बार गुलाबो सिताबो में अमिताब बच्चन की बेगम का किरदार निभाया था पिपली लाइव ने उन्हें खासी सोहरत दिलाई थी बेगम फरुख जाफर भादी के एक बड़े जमिदार परिवार में पैदा हुई उनकी शादी कलापुर के अंतराश्टी ख्याती प्राप्त परिवार में हुई सोहर अली जाफर स्वतंता सेनानी और कांग्रेस के बड़े लीडर थे वह कई वर्थों तक विधान पश्चत के सदस्य भी रहे बेगम फरुख के पती अली जाफर का तालुक उर्दू सज्जाद जहिर के खांदान से था जीवन का काफी वक्त उन्होंने चकेसर गाउं में गुजारा जहां उनकी पैत्रिक संपत्तियां थी बेगम फरुख जफर ने कैरियर की सुरुवात सन 1963 में आल इंडिया रेडियो में बतोर अनाउंसर की वह भारत की पहली महिला अनाउंसर थी बाद में उन्होंने हिंदी सीनेमा की तरफ भी रुख किया पहली ही फिल्म उम्राव जान में सदा बहर अभिनेत्री रेखा की मा का किरदार निभाया भारती मीडिया पर बनी वेंग्यात्मक फिल्म पीपली लाइव ने उन्हें खासी सोरत दिलाई सुल्तान वस्वदेश जैसी फिल्मों के साथ ही लखनव के नवाबी कल्चर पर हाल ही में बनी गुलाबो सिताबो में बेगम फर्रूक जफर आन स्क्रीन अमिताब बच्चन की बेगम भी बनी गुलाबो सिताबो उनकी आखरी फिल्म थी उन्होंने 89 साल की उम्र में आखरी सास ली उनकी दो बेटियों में एक महरू जफर एक अकबार की बड़ी पत्रकार हैं और दूसरी बेटी लखनव में कान्विंट स्कूल चलाती हैं वेचा केसर गाउं की तरक्की और बालिकाउं की सिच्छा के लिए काफी फिक्रमन रही भादी में उन्होंने पचीस मोहर्रम का जुलूस कायम किया जिसमें हर साल हजारों लोग सिर्कत करते हैं करीब डेड़ दसक तक वह खुद जुलूस में सामिल होने भादी आया करती थी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद रहा है तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकान की गंटी जो तो बाई